असलाम ओलेकम वेलकम टू मेस्ट किच्छन उमीद है आप सब ठीक होंगे तो आज की जो रेसिपी है उसका नाम है कलाउट ब्रेड तो चलें इसको बनाने के प्यारी करते हैं कलाउट ब्रेड बनाने के लिए मैंने जो चीजे लिए है उसमें जाएगे यह मैंने लिए तीन अंडे की सफेधी और 30 ग्राम चीनी और 10 ग्राम कॉन फुलार तो चले हैं इसको मैं सबसे पछरे अंड़े की स्फेदी लेगे इसको मैं एक मिक्सर डो में बॉल में डाल दूँगी उसाथ इसमें मैं ये कॉन फुलार भी डाल दूँगी जोकि 10 ग्राम है अब शाथ इसमें मैं ये चीनी भी डाल दूगी चीनी ये 30 ग्राम है अगर आप टिटो डाइट पर है तो आप इसमें चीनी की मिदार कम कर सकते हैं यान कि हाफ कर ले या इसमें अपने जाइके के साफ से डाल ले तांकि आपकी डाइट खराब ना हो चले यहां पर जो ले लेंगे अब इसको मैं आउन कर दूगी बाल ले ले एन जाइब सैसरि माएट से जार सकते हैं 54 ऑछ्यवीं चले आपकी जार साफ सफ बस्ताइब ग्रीम चले फान कर जाए पर मिक्सिंग साफ से फवाल कर वाल रादाब ओ हो जात मिक्सिंगी बाल सेत बाल आपने बाल के वाल कि बाल ». तो यह देखें यह बीट होना शुरू हो गया है इसको हमने और अच्छी तरह से बीट करना है तांके इसके बीक बन जाए तो इसको मां और बीट करूंगी अब इसको मैं निकाल लोंगी अब इसमें बिलू कलर का फूड कलर डालोंगी जस वन ड्रोब तांके इसमें क्लाउड का जैसा कलर आए बस एक ही ड्रो में डाला है इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसमें इच्छी तरह से ये फूट कलर मिक्स हो गया है अब इसको मैं मैंने बेकिंग ट्रेय ले लिया है इसको पर मैंने बेकिंग पेपर रख दिया है अब इसको पर मैं इसको डाल दूंगी अबरיל स्टिसниगक दोटू़ जाल इसको इसको पर दोगिवाक रगालाकह मैं फसक टालाही है अजित राजिस को पपला लेगे मैं देखिया हमारी ये क्लावडी क्लावडी सी ब्रेड अब बेक होने के लिए रेडी है तो देखिया इस तरह से मैंने इसके उपर इस तरह से सट कर लिया है क्लावडी ब्रेड को तो अब इसको मैं ओवर में डखूंगी बेक करने के लिए ओवर को मैंने प्रिहीट कर लिया है मेरा ओवन गास का है तो मैं इसे नमबर दो पर रखके इसको बेक कर लूगी अब अपने ओवन के टंपरेचर की इन्फोरमेशन के लिए उमेस टोट किचन पर विजिट करें और इन्पोर्टन इन्फोरमेशन पर क्लिक करें तो चले हैं मैं इसको करने के लिए तो यह देखें कलाउड ब्रेट बेक हो चुकी है इसको 25 मिनट्स लगे है बेक होने के लिए तो चलें, मैं इसको आपको तोड़ के दिखाती हूं कैसी यह एक ब्रेड बनी है अब देखिये बिलकूर, इसका कलर भी बिलकुर ब्रेड बना तियार कर ली है आप इसको चोटा साबीर शेव देखर इसको बेक कर सकते हैं सेंड़िच की तरह भी इसको खा सकते हैं तो पसंद आए थम्स अप करें ट्राइज उर कीजेगा कुमार्स में बताएं कैसे बनी है फैमली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें सब्सक्राइब करें ये बिल्कुल फ्री है और बाल आइकन को जूट क्लिक करें ताके मैं ने आने वाली वीडियो का नोटिफकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें अल्लाहाफिस